तो नमस्कार जी सारा ने Kushti is my life YouTube channel पर आपका स्वागत है। तो जैसा कि जानते हैं भाई, आज है अपना संडे का दिन और इस दिन आप अपना चैनल के ऊपर एक व्लॉग शूट करा है और वो व्लॉग आपने बहुत बढ़िया लगेगा। तो आज हम अपना गांव रधाना में अपने जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं श्री दलबीर चहल जी प्रधान के पास मिलने हुए आए हैं और वे मेरे अंकल जी है भाई। तो आज मैं आपने उन तक मिलवाऊंगा और आपने आज कुछ बढ़िया सीख भी उन उन तक मिलेगी। तो एक बार ये वीडियो ना आखिर तक जरूर देखियो और भाई वीडियो में बढ़िया देखने मिलेगा आपने और कुछ अच्छी चीज़ सीखने मिलेगी। तो लास्ट तक वीडियो जरूर देखियो भाई। चलो भाई कैमरा ले आओ अंकल जी की तरफ। तो भाई देखो अंकल जी तो मिलन आए हुए हैं, खेता में हैं और अपने खेता में आए हुए हैं और अंकल जी घोड़ी पर सवार हैं। और चलो अंकल जी भी कुछ दो चार विचार देंगे आपने ने, बताओ अंकल जी।
नमस्कार, कैसे जवानों?
बिल्कुल
आपके जितने भी चैनल देखने वाले दर्शक हैं सभी को नमस्कार। और भाई हमारे गांव से बहुत ही अच्छे लड़के हैं, इनके दादाजी भी नरसी पहलवान के नाम से प्रसिद्ध होया करते हैं और इनके चाचा जी आज बड़े स्तर के पुरस्कार जीत कर ला चुके हैं कुश्ती के मामले में, जिनका नाम राजेश पहलवान और इनके पिताजी ड्राइवर हैं। और ये लड़का बड़ा सोशल और बढ़िया एक, अ, सिंपल परिवार से है, यानी कि बढ़िया जो अपने देसी गांव का खानदानी परिवार से। तो वही इस बच्चे को मैं आशीर्वाद देता हूँ। आज ये अपने ऑर्गेनिक फार्म पर पहुँचे, इसलिए इनका यहाँ पहुँचने पर भी मैं हार्दिक अभिनंदन और स्वागत करता हूँ। और बोलो
धन्यवाद अंकल जी, बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आपका बहुत सारा आभारी रहूँगा इस चीज़ से। मैं आपको दिल से शुक्रिया करता हूँ, आपने हमें हमारे लिए समय निकाला और एक छोटे वीडियो के लिए आपने हमें समय दिया आपकी बिजी लाइफ से।
जी।
तो अभी अंकल जी मैं आपसे कुछ अपनी जो ऑडियंस है उसमें जो यंग एज के जो, जो लोग हैं उनके बारे में आप कुछ अपने विचार रखिए।
ऐसा है, देखिए सबसे पहला मेरा एक पॉइंट है, बिंदु है, और जो आज की बिल्कुल सामाजिक बुराई बन चुकी है, बिल्कुल अपने जो समाज को जकड़ रखा है, वो है जी नशा।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल जी।
और उसके बाद आती है आत्महत्या।
हाँ जी।
बहुत बड़े स्तर पे नौजवान पढ़े पढ़े लिखे भी आत्महत्या करने लगे, और छोटी छोटी कांदी के जो बच्चे बारह बारह तेरह चौदह पंद्रह साल के वो भी नशा करने लगे।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। नशा करने लग रहे हैं।
और मैं जैसे स्कूलों में जाता हूँ, प्रचार करता हूँ एक सोशल वर्कर होने के नाते, तो मेरा कहने का अर्थ है कि भाई इस प्रकार के आप कदम न उठाएं।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी।
आज हमारे समाज में बहुत बड़ी ये दोनों बुराइयां हैं, बुराइयां तो और भी बहुत हैं, लेकिन आज ये मुख्य हैं।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, बहुत सारे मुख्य है जी।
एक देसी बात अपना हरियाणा में कहा ना, भले भले एक है भाई, एक का अर्थ है भाई जिस माँ बाप का एक है और वो इस प्रकार के कदम उठा लेता है, बच्चा नशा में लिप्त हो जाता है, अपना शरीर का नुकसान, अपने घर का नुकसान, अपने समाज का नुकसान, अपने राष्ट्र का नुकसान करता है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, सब कुछ नुकसान हो जाएगा।
जो बच्चा सुसाइड करता है, अपने आप को मारता, अपनी हत्या अपने आप करता है, उसके माँ बाप के उसके छाती पर हाथ रख के देखे क्या बीतती है, उसके आस पड़ोस में देखे कितना वातावरण जो है दिक्कत आती है, माहौल बिल्कुल एकदम शांत हो जाता है जिसमें एक लड़का और वो सुसाइड कर लेता है।
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
तो मेरा कहने का अर्थ है कहीं ना कहीं इसमें सुसाइड करने का जो आत्महत्या करने का मामला है भाई जवान, नशा उसमें भी कहीं ना कहीं शामिल रहता है।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी।
तो कहने का अर्थ है नशा ना करो, जब नशा नहीं करोगे तो सोसाइटी भी नहीं करोगे, इस प्रकार की आपत्ति आपके ऊपर नहीं आएगी, इस प्रकार के आपको कदम नहीं उठाना पड़ेगा।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। नहीं हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
तो मेरा मुख्य तो ये है कि भाई सामाजिक जो बुराई है इसको ख़त्म करने के लिए हर व्यक्ति को आगे आना चाहिए और हर व्यक्ति को अपनी जिम्मेवारी अपने जो है पूरी ईमानदारी से इसको जो है सोचना चाहिए और लेकर चलना चाहिए।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ बिल्कुल बढ़िया विचार है अंकल जी आपके। मैं हाँ जी।
आपकी नॉलेज के लिए बताता हूँ, पंजाब का जो मैं एक कार्यक्रम में था, पंजाब का जो नाम है वो पांच नदियों से पड़ा और वहाँ पर आज छठी नदी निकल गई।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
अब छठी नदी कौन सी निकली?
हाँ जी, हाँ जी।
छठी नदी है नशा की। वहाँ के लोग जो सोशल लोग हैं वो चिंतित हैं कि ये छठी नदी कहाँ से आई।
नशा के जी। हाँ जी।
जहाँ विकास होगा वहीं विनाश होगा।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
आवश्यकता से अधिक जो व्यक्ति स्वाद लेगा उसको दंड भोगना पड़ेगा, आर्थिक तौर पे, मानसिक तौर पे, शारीरिक तौर पे।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल जी।
यानी कि मेरा कहने का अर्थ है कि आवश्यकता से अधिक पैसा भी दुखी करता है, पैसा भी परिवार को तोड़ने का काम करती है।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
मियाँ बीबी के बीच झगड़े में अहम भूमिका ज़्यादा पैसा होना भी होती है, क्योंकि ज़्यादा पैसे के लालच में जुटा रहता लोग, आए आए आए, परिवार को समय नहीं दे पाता।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। बिल्कुल जी।
तो ये भी मुख्य कारण है।
ठीक है अंकल जी, आपने हमारे चैनल पर इतना सारा जो भी अच्छे विचार दिए, मैं अपने ऑडियंस से कहूँगा बिल्कुल नशा मुक्त रहे। और अंकल जी को मैं बहुत ही लंबे समय से देखते आया हुआ हूँ।
और
जब मैं बच्चा था तभी से अंकल जी के मैं भाषण कार्यक्रमों में देखता था। और अभी मेरा एक ज़िंदगी का बहुत ही अहम पहलू ये रहा कि मैं अंकल जी से आज मिला और मुझे इससे दिल से बहुत ज़्यादा खुशी मिली।
धन्यवाद। एक बात और मैं बताऊंगा नौजवान, ये घोड़ी जैसे आपने कहा कि घोड़ी भी साथ में होनी चाहिए अंकल जी।
हाँ जी।
देखिए,
हाँ जी, हाँ जी।
पिता परमात्मा ने जितने भी जीव जंतु उतारे, मनुष्य उतारा, सब मनुष्य जीव जंतुओं को प्रयोग कर सकता है समय अनुसार।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी अंकल जी।
अगर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा, जाना हुआ करता तो घोड़ी थी, अगर बड़ा कोई साधन सरकाना होया करता तो जेसीबी की जगह हाथी था, भाई अपने घर की रुखाल करनी है तो डॉग था, भाई अपन खेती करनी हुआ करती तो बैल थे।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
यानी कि इस प्रकार की पिता परमात्मा ने पहले मनुष्य के लिए व्यवस्था कर रखी थी।
हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल जी।
और एक बात और आती है कि जो मनुष्य है उसका फर्ज है कि जीव जंतुओं की रक्षा करे, जीव जंतुओं के नज़दीक रहे, कभी भी बोदरेशन में नहीं रहेगा, कभी भी जो है डिप्रेशन में नहीं जाएगा।
हाँ जी, बिल्कुल जी। हाँ जी। सही जी।
तो इसलिए घोड़ी रखो घर पे, कुत्ता रखो घर पे, बिल्ली रखो घर पे, खरगोश रखो, कुछ भी रखो, लेकिन पशु जरूर रखो, भैंस रखो, गाय रखो, ऊंट रखो, कुछ भी रखो, आप आप संतुष्ट रहोगे, क्योंकि इनका भी एक स्थान है, ये भी मनुष्य मनुष्य से बहुत प्यार करते हैं।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। बिल्कुल जी। हाँ जी, इनका भी हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल जी।
ठीक है जी, तो इसलिए अर्धे है।
इनका भी एक हृदय है भाई, बिल्कुल।
तो मेरा कहने का अर्थ है कि फिर क्या होया, किसी एक व्यक्ति ने मेरे से पूछ लिया कि जी मनुष्य जो मांस मिट्टी खाता है ये इसका भोजन है कि नहीं है।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
देखिए, ना तो मनुष्य के दांत पचाने के हैं और ना हाथ पचाने की है, यानी कि ना तो दांत खाने के हैं और ना हाथ पचाने की है।
हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल जी। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
पिता परमात्मा ने हमारे के लिए दे रखे हैं, वनस्पतियाँ हैं, भोजन है और प्रकार की सुविधाएं हैं खाने के लिए, अच्छे अच्छे आहार हैं।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी, बहुत सुविधा मिले हुए जी।
तो कहने का अर्थ है, फिर उसने कहा कि जी ऐसा है, ये जो जीव है अगर मनुष्य नहीं खाएगा तो ये ज़्यादा हो जाएंगे।
हाँ जी।
मैंने कहा यार कमाल है, जब एक जीव जंतु दूसरे जीव जंतु को खाता है तो इसका अर्थ है कि जो जीव जंतु एक दूसरे को खाता है, ये चक्कर है, वो अपना संतुलन बनाते हैं, वो सिस्टम है कि आवश्यकता से अधिक संख्या उनकी ना हो।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। चक्कर है जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। स, ना हो जी।
तो भाई वो तो एक अपना सिस्टम है उनका, और हमारा फर्ज है जीव जंतुओं की रक्षा करना, वो तो उनका काम है, हमारा काम थोड़ी है।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी बिल्कुल जी। हाँ जी ना जी अपना काम है रक्षा करना जी।
आज मनुष्य ने क्या, मनुष्य ने क्या कराया, उनको तो कह दिया भाई तुम तो दूर हो जाओ, बोले हम बनावा संतुलन, गंडास ठा लिए, सारे जीव जंतु कट गए।
हाँ जी। हाँ जी ठीक है जी।
आज खरगोश हमने देखने मिलता नहीं, गादड़ मिलते नहीं, मोर मिलते नहीं, तोते मिलते नहीं।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी।
आ, आज मनुष्य ने विज्ञान का सहारा लेकर इस पृथ्वी के साथ बहुत बड़े स्तर पर छेड़खानी कर दी।
अधिकतर सभी प्रजातियाँ लुप्त हो चुके हैं जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
कोरोना कड़त आया, बर्ड फ्लू कड़त आया, स्वाइन फ्लू कड़त आया, मनुष्य ने छेड़खानी प्रकृति का गल इतनी कर दी,
हाँ जी ये ये सब इन्हीं से हाँ जी हाँ जी। मनुष्य ने अपने जीव के लिए स्वाद के लिए बहुत सारा नुकसान कर करा है।
नुकसान कर दिया। जो सुंदरता के लिए पिता परमात्मा ने पशु पक्षी भेजे थे ना, उनको तो मनुष्य ने जाल में रोक लिया है, बंद कर दिया है, मार दिया है, अपने जीभ के स्वाद में उनका नुकसान कर दिया है।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी। बिल्कुल जी। हाँ जी।
बोले यू फलाना देवता है, फलानी देवी या बलि मांगे, नहीं मांगते बलि यार।
हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल नहीं जी।
पिता परमात्मा ने जन्म दिया है, वही मृत्यु देगा।
हाँ जी।
हमारा अधिकार क्या हम किसी को काटे?
ना जी ये है जी। हाँ जी हाँ जी।
मैं एक और आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ नौजवान, नौजवान जो मांस मिट्टी खाने वाले हैं वो विशेष ध्यान दे।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी।
कभी भी आप कोई मुर्गा की हड्डी लो, बकरा की हड्डी लो या और जीव की हड्डी लो, जो भी आप खाते हो, और उस हड्डी को लेकर आप कभी शमशान में जाओ, शमशान में आपको मनुष्य की हड्डी मिल जाएगी पड़ी, कोई मिल जाएगी।
हाँ जी। हाँ जी। बिल्कुल जी मिल जाएगी जी।
उस हड्डी से उस हड्डी को देखो आप कितना डिफरेंस है। अगर आ, आपने उसमें कुछ डिफरेंस लगे तो भाई आप खाओ, और आपने नु लगे ये दोनों हड्डी सामान्य है तो फिर मत खाओ।
हाँ जी हाँ जी। ठीक है जी। हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल जी।
यानी कि कहने का अर्थ है कि वो भी जीव है, वो भी पिता परमात्मा ने धरती पे भेजे हैं, जितना मनुष्य का अधिकार है इतना ही उन जीव जंतुओं का अधिकार है।
हाँ जी। जीव जीव जंतु को भी हाँ जी बिल्कुल जी।
और ये अपना ऑर्गेनिक अमरूद का जो बगीचा है,
दिखाओ भाई।
और ऑर्गेनिक अपने पास अमरूद हैं, ऑर्गेनिक अपने पास सब्जी है।
हाँ जी।
और नौजवान साथी, मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा, जो भी आपका दर्शक अमरूद खाना चाहे ऑर्गेनिक तो फ़ोन करके आए।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल जी।
पचानवे अठासी तैंतीस सत्ताईस छत्तीस मेरा नंबर है।
बिल्कुल सर। हाँ जी हाँ जी।
स्वागत है।
ठीक है जी।
ले जाने के पैसे लगेंगे, खाने के पैसे नहीं लगेंगे, ठीक है।
हाँ जी हाँ जी। कोई बात नहीं अंकल जी वो आपकी सेवा है जी।
हाँ, तो ऑर्गेनिक यानी कि कहने का अर्थ है कि जीव जंतुओं का कहीं ना कहीं जो दवाई है, स्प्रे हैं, इन्होंने भी बहुत बड़े स्तर पे नुकसान करा।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी।
मैं कभी भी पराली अपने खेत में भूसा जिसको अवशेष बोलते हैं वो नहीं फूकता और नहीं जलाता, तो इसलिए ऑर्गेनिक काम करता हूँ।
हाँ जी हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
ऑर्गेनिक है और आज का समय में बहुत ज़रूरत है ऑर्गेनिक आहार की, बहुत ज़रूरत है, बहुत बड़ी डिमांड है, क्योंकि अनेकों प्रकार की बुराइयां हमारे समाज में चली हुई हैं।
हाँ जी। बिल्कुल जी बिल्कुल जी। हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल जी।
इस प्रकार का संदेश मैं कम से कम भी सैकड़ों स्कूलों में दे चुका हूँ और नौजवान आपके माध्यम से मैं बताना चाहूँगा कि इस प्रकार के जिस प्रकार से आप कार्य करें, आप जैसे भी जो नौजवान लगे हुए हैं, सोशल वर्कर हैं, आप जैसे भी जो प्रचार करते हैं, अच्छा प्रचार करते हैं, तो मैं धन्यवाद देता हूँ।
हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। बिल्कुल जी बिल्कुल जी।
और भाई सभी साथियों से आग्रह करूँगा, प्रार्थना करूँगा कि ऐसे ऐसे नौजवान का उस चैनल को जो क्या बोलते हैं वो, वो हाँ हाँ वो भाई मैं तो देखो देसी हूँ, वो यानी कि आगे बढ़ाएं और प्रचार करें, ऐसे नौजवानों की वीडियो बार बार देखें।
हाँ जी। सब्सक्राइबर। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी धन्यवाद अंकल जी, बहुत ज़्यादा शुक्रिया मैं आपका दिल से बहुत ज़्यादा शुक्रिया अंकल जी, आपने इतना समय निकाला उसके लिए आपको बहुत बहुत।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, बहुत
अंकल जी तो सीख लो भाई, अंकल जी तो एक तो अपने जो जीव जानवर है नहीं इन्हें कोई हानि ना पहुँचाओ भाई, और एक बिल्कुल जो यंग जनरेशन के बच्चे हैं नहीं नशे पता अपनी ज़िंदगी बर्बाद ना करो यार, अपने माँ बाप खातर कुछ बढ़िया करो, किसी ने अपना बिल्कुल शिकायत का मौका मत दो, माँ बाप खातर कुछ ऊंचा करो, ऊंचे विचार रखो, सकारात्मक सोच रखो और समाज के साथ मिलकर रहो भाई, ठीक है नहीं। तो इसी के साथ मिलेंगे नए वीडियो के साथ भाई, और अंकल जी ने इतना टाइम दिया उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। वंदे मातरम, जय हिंद।
बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।